तो दोस्तों Checkmate एयरक्राफ्टों को लेके Russia को मिला पहला ऑर्डर और अब सबसे बड़ा सवाल ये है तो कौन है Checkmate aircraft का पहला Customer? दोस्तों Russia के United Aircraft Corporation के तरफ से Light Strike Fighter के रूप में Checkmate aircraft को MAKS 2021 एग्जीबिशन के द्वारा दुनिया के सामने लाया गया। इवन इस एग्जीबिशन में United Aircraft Corporation ने एक फुल साइज mock-up को भी दुनिया के सामने रखा ताकि दुनिया एयरक्राफ्ट के बारे में और बारीकी से जान सके। और दोस्तों एयरक्राफ्टों को लॉन्च करने से पहले ही या फिर बोले तो इसके prototype को बिल्ड करने से पहले ही एयरक्राफ्ट को लेकर Russia को पहला सक्सेस मिला, मतलब इसके लॉन्च Customer मिल चुका है। पर Russia के तरफ से Customer के बारे में कोई जानकारी नहीं दिया गया। जबकि इस एग्जीबिशन के दरमियान Russia के Deputy Prime Minister Yuri Borisov के तरफ से ये जानकारी दिया गया कि LTS के पास ऑलरेडी एक विदेशी Customer है, पर उसके ऊपर उनके द्वारा ज्यादा कुछ जानकारी नहीं दिया गया। मतलब शायद एयरक्राफ्टों को निर्माण करने से पहले ही Russia के द्वारा एयरक्राफ्ट के Customer हासिल करने में सक्षमता मिल गया है, या फिर Russia के तरफ से स्पेसिफिकली किसी Customer के लिए ही इस एयरक्राफ्ट का डिजाइन और डेवलपमेंट किया गया है। जबकि Rostec कॉर्पोरेशन के चीफ Sergei Chemazov के तरफ से एयरक्राफ्ट के Customer को लेकर जानकारी दिया गया कि एयरक्राफ्ट को Customer स्पेसिफिकेशन मतलब फॉरेन Customer के आवश्यकताओं को देखते हुए ही डिजाइन किया गया है। और दोस्तों ये बयान एटलीस्ट ये साबित करता है कि एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट से पहले ही Russia के पास एयरक्राफ्टों को लेकर रिक्वेस्ट आ चुका था, या फिर किसी फॉरेन कंट्री के टेंडर को देखते हुए एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट किया गया होगा। दोस्तों अगर ये पहले Customer को हम लोग इग्नोर कर भी दे तब भी Russia के सामने एयरक्राफ्टों को लेके कई Customer हो सकता है। इवन Russia के द्वारा जब एयरक्राफ्टों का पहला वीडियो को रिलीज किया गया, जिसे एयरक्राफ्ट के टीजर के रूप में भी देखा जा रहा है, उनमें भी Russia द्वारा चार देशों को इंडिकेट किया गया था, जिनमें एशिया से भारत और वियतनाम के साथ साथ अफ्रीका और मिडिल ईस्ट के देश तक शामिल थे। दोस्तों माना जा रहा है कि Russia के फोर्थ जनरेशन एयरक्राफ्टों के विदेश में एक्सपोर्ट करने के घटते दर को देखते हुए ही Russia के तरफ से सस्ता, टिकाऊ और बेहतरीन फिफ्थ जनरेशन के स्टेल्थ फाइटर एयरक्राफ्टों का डिजाइन किया जा रहा है, ताकि ये भविष्य के एक्सपोर्ट मार्केट के आवश्यकताओं को भी पूरा कर सके और साथ में अमेरिकी एफ थर्टी फाइव जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों को भी एक्सपोर्ट मार्केट में काउंटर कर सके। दोस्तों वैसे अगर देखें तो Russia की तरफ से सुखोई एस यू फिफ्टी सेवन के नाम पे अपना पहला फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट को ऑलरेडी बनाया जा चुका है, जबकि इसे एक्सपोर्ट मार्केट में उतारने का भी बात 2019 में किया जा चुका है। पर एक कॉस्ट एफिशिएंट रूप में Russia के द्वारा सुखोई एस यू सेवेंटी फाइव या Checkmate एयरक्राफ्ट का निर्माण किया जा रहा है, जिसमें सुखोई एस यू फिफ्टी सेवन से कई टेक्नोलॉजियों को इनहेरिट किया जाएगा। दोस्तों रिपोर्टों के मुताबिक सुखोई 57 के लिए निर्माण किए जाने वाले इंजन का ही इस्तेमाल Checkmate एयरक्राफ्टों में किया जाएगा, जबकि दूसरी तरफ एवियोनिक्स और हथियारों को भी काफी रिलेटेड रखा गया है, ताकि Russia को एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंटों के ऊपर ज्यादा रिसर्च एंड डेवलपमेंट ना करना पड़े और ना ही ज्यादा खर्चा करना पड़े। दोस्तों एयरक्राफ्ट को दुनिया के सामने लाने के साथ साथ Russia की तरफ से इसके एक्सपोर्ट पोटेंशियल के बारे में भी बड़ा दावा किया गया और Russia के दावे के मुताबिक आने वाले 15 साल के अंदर Russia के द्वारा ऐसे 300 एयरक्राफ्टों को एक्सपोर्ट किया जाएगा। और दोस्तों अगर ये सही होता है तो ये कई सारे देशों के लिए चिंता का विषय बन सकता है, क्योंकि सोवियत यूनियन टूटने के बाद उसके हथियार के मार्केट के ऊपर कई सारे देशों के द्वारा कब्जा किया गया था, जिसे फिर से एक बार अपने नाम करने के लिए Russia कई सारे प्रोजेक्टों को लेकर आगे बढ़ रहा है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।